Back to the channel और आ चुका है हम लोगों का fourth part of best stocks under hundred में। सो, आज का जो stock है उसको मैंने एनर्जी सेक्टर से उठा रखा है क्योंकि मैंने अभी तक एनर्जी के ऊपर कोई भी ऐसा वीडियो लाया नहीं था। ये stock एनर्जी सेक्टर का है सबसे बड़ी बात फिर से ये large cap कंपनी में ले आया ढूंढ के और साथ ही साथ इसका रिस्क लो है। चलिए शुरू करते हैं। वीडियो को आगे बात कर लेते हैं पहले इसकी पी रेशियो के बारे में। सो, इसका जो पी रेशियो है वो फोर परसेंट है और सेक्टर का पी रेशियो ट्वेल्व परसेंट है। मतलब ये जस्ट हाफ़ से भी कम है। मतलब आप देख सकते हैं कितनी अच्छी तरह से ये अंडर वैल्यू है। pb ratio भी देखिए वो भी आपको कम देखने को मिलेगा। डिविडेंड यील्ड आपको ज़्यादा देखने को मिल रहा है जो कि इसके लिए एक पॉजिटिव फैक्टर माना जाएगा। सबसे पहली चीज़ एक तो ये अंडर वैल्यू की कैटेगरी में आता है। सेकंड चीज़ ये गवर्नमेंट सेक्टर में काम करता है। मतलब IOC एक इंडियन गवर्नमेंट कंपनी है। मतलब कि कुछ भी हो जाए एक तरीके की ब्लू चिप कंपनी है इसको तो कभी बंद होना ही नहीं है। डाउनफॉल्स देखने को मिल सकता है लेकिन कभी बंद हो ही नहीं सकता। मतलब अगर आप इसको long term में लगाते हैं तो किसी तरह का कोई रिस्क फैक्टर तो है ही नहीं। मतलब जैसे कुछ होते हैं कि अंडर वैल्यू है कल को कंपनी बंद हो गई तो इसमें तो ऐसा कोई चांस ही नहीं है। अब इसके सेक्टर की पीई को इसकी पीयर्स के साथ इसके कंपटीटर के साथ कंपेयर करते हैं तो इसका जैसे पी रेशियो ट्वेल्व है अब आप देख लीजिए। इसका P ratio twenty six six percent four percent three percent two percent. मतलब इनके जो पीयर्स हैं छब्बीस परसेंट मतलब कितना ज़्यादा है सेक्टर से बारह परसेंट सेक्टर का है और इनका अकेले का पी रेशियो ट्वेंटी सिक्स है। इसका भारत पेट्रोलियम कहाँ हाफ है सिक्स परसेंट है लेकिन मेरे हिसाब से इंडियन ऑयल का सबसे ज़्यादा कम है। अगर इसके फाइनेंशियल ट्रेंड की बात करी जाए तो फाइनेंशियल ट्रेंड हाँ थोड़ा जैसा मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको बताया फाइनेंशियल ट्रेंड और इनके प्रॉफिट लॉस गड़बड़ा सकते हैं लेकिन कभी कम नहीं हो सकते। इसने इसने गड़बड़ाया लेकिन वापस अपने उसको रिकवर कर लिया। इनको ट्वेंटी ट्वेंटी में लॉस भी देखने को फेस करने को मिला लेकिन इनका प्रॉफिट बढ़ गया। सेवनटीन से फिर लॉस हुआ फिर ट्वेंटी टू अब जाके ट्वेंटी फाइव परसेंट पे हो गया। अब बात कर लेते हैं इनके फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के बारे में। अगर इनकम की बात करी जाए तो इनकम देखिए आपको बढ़ी हुई देखने को मिल रही है। ट्वेंटी वन करोड़ रुपीज़ से अब ये twenty five thousand crore rupees हो गई है जो कि बहुत तेज़ी से आपको बढ़ी हुई देखने को मिल रही है। अगर अब इसकी बैलेंस शीट की बात करी जाए तो मैं बात की जाए इसकी टोटल एसेट्स की, टोटल एसेट्स को देखिए इसने कितनी तेज़ी से अपने एसेट्स बढ़ा रखे हैं। पहले ये three lakh twenty nine crore थे जो कि अब थ्री फिफ्टी फाइव हो गए। मतलब इसने अपने ट्वेंटी फाइव लाख करोड़ के एसेट्स एकदम से बढ़ा दिए। लाइबिलिटी देखी जाए लाइबिलिटी को उस स्पीड से नहीं बढ़ा पा रहा जिस स्पीड से अपने एसेट्स को बढ़ा रहा है, जो कि एक कंपनी के लिए बहुत अच्छा फैक्टर है। वो अपने एसेट्स को इतनी तेज़ इंक्रीज़ कर रहा है जो कि अब इसकी टोटल लाइबिलिटी को एक तरीके से ख़त्म कर देता है, क्योंकि आपके पास एसेट्स इतने हैं कि एसेट इतनी तेज़ ग्रो कर रहा है और लाइबिलिटी आपकी धीरे धीरे बढ़ रही है। सो इसमें कोई इतना रिस्क फैक्टर आपको देखने को नहीं मिलेगा। अब बात कर लेते हैं इसके कैश फ्लो की, तो कैश फ्लो भी आप देखिए इसकी से अब देखिए पॉजिटिव में चल रहा है।
अब ये तो बात हो गई इसके फाइनेंशियल स्टेटमेंट की। अब बात कर लेते हैं प्रमोटर्स होल्डिंग के बारे में। सो, जैसे कि आप देख सकते हैं promoters holding total promoters 51 परसेंट है। म्यूचुअल फंड्स ने इसमें ज़्यादा का इन्वेस्टमेंट नहीं कर रखा है, अप्रॉक्स टू परसेंट कर रखा है। अदर इंस्टीट्यूट्स हैं हमारे, उन्होंने इसमें ज़्यादा का इन्वेस्टमेंट दिखा रखा है। अब आइए इसके बारे में थोड़ा डिटेल रिव्यू करते हैं। सबसे पहले फॉरेन इन्वेस्टर्स को देखते हैं। फॉरेन इन्वेस्टर्स ने भी अपना एक मार्जिन बना के रखा है सेवन पॉइंट ट्वेंटी परसेंट का। ये इससे ही नीचे के अपने शेयर्स ख़त्म नहीं कर रहे हैं, ये बढ़ाते हैं कम करते हैं, लेकिन approx two seven point twenty two तक ही मेंटेन करके रखते हैं। इंस्टीट्यूट की तो जैसा कि आप देख सकते हैं उन्होंने अपने होल्डिंग देखिए एकदम से कितनी तेज़ बढ़ा दी, ज़ीरो पॉइंट सिक्सटी सिक्स से डायरेक्ट उन्होंने नाइन पॉइंट ट्वेंटी नाइन के ऊपर बढ़ा दी। सो ये एक तरह का पॉजिटिव फैक्टर माना जा सकता है। अब अगर हम इसमें बात करी जाए इसके प्रमोटर्स होल्डिंग की, तो प्रमोटर्स ने सेम होल्डिंग बना रखी है फिफ्टी वन परसेंट की। ये तो बात हो गई टिकट टिप्स के हिसाब से। अब मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से IOC एक देखिए गवर्नमेंट सेक्टर में काम करने वाला stock है, जो कि मेरे हिसाब से काफ़ी अच्छा होगा इन्वेस्टमेंट के लिए। इसका मेरे को सबसे अच्छा डिविडेंड लगता है, क्योंकि जो डिविडेंड यील्ड है इसका ये सबसे ज़्यादा देता है किसी भी stock के अकॉर्डिंग। अगर आप इसमें ह्यूज इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आपको डिविडेंड ही आपको अच्छा खासा में देखने को मिलेगा। और ये एक तरीके के 82 के प्राइस पे large cap कंपनी है, जो कि आप मेरे लिए बहुत अच्छा है। अगर आप इसमें इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आप इसमें आराम से टेन टू इलेवन परसेंट की होल्डिंग अपने पोर्टफोलियो में दे सकते हैं। इसमें कुछ सोचने वाली बात ही नहीं, क्योंकि इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन के नाम के आगे गवर्नमेंट लगता है, एक गवर्नमेंट सेक्टर की कंपनी है जो कि large cap होने के साथ साथ हंड्रेड के अंदर में आती है। तो मेरे हिसाब से तो आपको इसमें टेन टू इलेवन परसेंट की होल्डिंग अपने पोर्टफोलियो में रखनी चाहिए। वीडियो अच्छा लगा हो, इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो लाइक करें। हमारी इस प्लेलिस्ट को पूरा ज़रूर देखें, बहुत इन्फॉर्मेटिव stocks लेके आए हैं, और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.